हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Naveen Ailawadi, pulmonologist, respiratory physician and TB specialist स्वागत करता हूं आपका यूट्यूब चैनल में। आज मैं एक बहुत इम्पोर्टेंट टीबी के सब्जेक्ट पे वीडियो लेकर के आया हूं कि किस प्रकार की टीबी जानलेवा होती है, क्योंकि जब टीबी हम डिक्लेयर करते हैं किसी पेशेंट को तो उसका मुख्य क्वेश्चन यही होता है कि टीबी जानलेवा तो नहीं है, क्योंकि पेशेंट घबरा जाते हैं कि क्रॉनिक डिजीज़ है और काफ़ी स्टिग्मा भी है सोसाइटी में और कोर्स भी लंबा चलता है। अगर हम ओवरऑल बात करें तो छः महीने से लेके दो साल तक के कोर्स हैं इसके। तो एक प्रकार का स्टिग्मा देती है पेशेंट को, एंजाइटी देती है, अटेंडेंट्स को एंजाइटी होती है और ये वो सोचते हैं कि अब उनकी फैमिली का, बच्चों का क्या होगा, कि ये जानलेवा तो नहीं है टीबी, कहीं पेशेंट हमारा एक्सपायर तो नहीं हो जाएगा टीबी से। तो इन सब प्रश्नों का उत्तर मैं आज अपने इस वीडियो में दूंगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, क्योंकि बीच बीच में मैं आपको इतने इंपॉर्टेंट टिप्स दूंगा कि जो आपको कहीं भी नहीं मिलेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो कि किस प्रकार की टीबी जानलेवा होती है। नंबर वन, अगर पेशेंट के दोनों लंग्स में टीबी के निशान इतने ज़्यादा हैं कि जो दोनों लंग्स की अगर हम बात करें वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा डैमेज है, पचास परसेंट से ज़्यादा फेफड़े उसके डैमेज हो चुके हैं, खोखले हो चुके हैं, उनमें हवा भी आ चुकी है, तो ऐसी जो टीबी होती है लंग्स की, ये बहुत ख़तरनाक होती है। जनरली इसमें पेशेंट जो है बहुत वीक हो जाते हैं, दुबले हो जाते हैं, सांस हमेशा फूलता रहता है, बेड रिडन टाइप के स्टेटस में आ जाते हैं। तो ऐसे पेशेंट को टीबी की दवाइयाँ भी नहीं झेलती हैं, वो भी बहुत हार्ड लगती है। और ऐसी टीबी जनरली उनमें होती है जो ड्रग एडिक्ट होते हैं, अल्कोहलिक होते हैं, क्रोनिक स्मोकर होते हैं, जिनमें सारी बैड हैबिट्स होती हैं, उनमें जनरली इस तरीके की टीबी देखी जाती है। मैं सब में नहीं कह रहा हूँ, तो आप इस चीज़ को अदरवाइज़ नहीं लेना कि ज़्यादातर पेशेंट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरीके की जो टीबी होती है, तो इस तरीके के जो पेशेंट होते हैं जनरली रेस्पिरेटरी फेलियर में जाते हैं। रेस्पिरेटरी फेलियर, लंग फेलियर, जैसे हार्ट फेल होता है ऐसे लंग भी फेल होता है। लंग फेल क्या होता है कि सांस इतना ज़्यादा फूल जाता है कि पेशेंट का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है। तो ऑक्सीजन लेवल को हम ब्लड से नापते हैं, जिसको एबीजी टेस्ट बोलते हैं। तो एबीजी टेस्ट में अगर पेशेंट का P O two, P O two oxygen level होता है जो ब्लड में चेक करते हैं, पल्स ऑक्सीमेट्री से जो चेक करते हैं वो होता है एस ओ टू। तो अगर एस ओ टू नब्बे है तो पी ओ टू साठ होता है मोटा मोटा, लेकिन जब आप एबीजी करते हैं तो उसमें एग्जैक्ट आ जाता है कि पी ओ टू कितना है। अगर पेशेंट का पी ओ टू साठ से कम है, यानी कि पेशेंट का सैचुरेशन लेवल एस ओ टू ninety से कम है, तो पेशेंट रेस्पिरेटरी फेलियर में माना जाता है। या पेशेंट का कार्बन डाइऑक्साइड लेवल पचास से ज़्यादा, पी ओ टू लेवल साठ से कम और P C O two level पचास से ज़्यादा अगर है, या मोटे तौर पे बात करें तो सैचुरेशन लेवल नाइन्टी से कम है, तो ऐसे पेशेंट रेस्पिरेटरी फेलियर में माने जाते हैं, यानी कि लंग फेलियर में माने जाते हैं। ऐसे पेशेंट को एडमिट भी करना पड़ता है बीच बीच में, और कई बार हमें स्टेरॉइड की दवाइयाँ और इसको सपोर्टिव दवाइयाँ हमें आईवी फॉर्म में देनी पड़ती हैं, ताकि स्टीरॉइड की दवाइयों से जो रेस्पिरेटरी फेलियर है वो रिकवर करे। तो ऐसे पेशेंट की मोर्टेलिटी के चांसेस, मरने की संभावना टीबी से हमेशा बनी रहती है।
दूसरे पेशेंट होते हैं जिनमें मोर्टेलिटी की संभावना होती है, जिनको मल्टीपल बॉडी की प्रॉब्लम्स है, जैसे कि कोई कैंसर की दवाइयों पे चल रहे हैं या बॉडी की इम्यूनिटी वीक हो गई है, ठीक है, कैंसर की दवाइयाँ इतनी स्ट्रॉन्ग चल चुकी हैं कि बॉडी पूरी तरीके से वीक है, बॉडी की इम्यूनिटी सप्रेस हो चुकी है, ठीक है, एज ज़्यादा है पेशेंट की, एडवांस एज है, ठीक है, 65 से ज़्यादा एज है, कैंसर कीमोथेरेपी पे है, कैंसर सर्वाइवर हैं, ठीक है, तो इनमें मोर्टेलिटी की संभावना हमेशा बनी रहती है। तीसरी होती है ब्रेन की टीबी, क्योंकि ब्रेन की टीबी अगर ख़तरनाक हो जाए तो पेशेंट को बेड रिडन कर देती है और पेशेंट जो वॉक कर रहे हैं वॉक भी नहीं कर पाते कई बार, बिल्कुल पूरी तरीके से बेड पे आ जाते हैं, बिस्तर पे आ जाते हैं। टीबी की दवाइयों से पेशेंट बेहोश पड़े रहते हैं, उल्टियाँ आती रहती हैं, बॉडी ही नहीं मूवमेंट, बॉडी में बिल्कुल मूवमेंट ही नहीं है, इतना ज़्यादा बुरा हाल है कि बेड सोर बनने लग जाते हैं, एज भी ज़्यादा है, तो इस तरीके के पेशेंट की भी जो चांसेस होते हैं मोर्टेलिटी के वो हमेशा बने रहते हैं। चौथे होते हैं किडनी के पेशेंट। अगर पेशेंट को किडनी की प्रॉब्लम है, लिवर की प्रॉब्लम है पहले से, या पेशेंट अल्कोहलिक है, सिरोसिस ऑफ लीवर है, या रीनल ट्रांसप्लांट पेशेंट है जिनका किडनी ट्रांसप्लांट हो चुका है, उनको अगर टीबी होती है तो हमेशा संभावना रहती है कि ये एक बहुत खतरनाक रूप ले सकती है और मोर्टेलिटी तक पेशेंट की हो सकती है। इसके अलावा जो बॉडी में मोड्स होता है, मल्टीपल ऑर्गन डिसफंक्शन सिंड्रोम, या पेशेंट को निमोनिया हुआ, इन्फेक्शन फैल गए पूरे बॉडी में, तो बॉडी इतनी ज़्यादा वीक हो गई कि पहले तो इन्फेक्शन से फाइट करेगी, फिर टीबी से फाइट करेगी। टीबी की दवाइयाँ देंगे तो उसके साइड इफ़ेक्ट अलग होंगे, तो टीबी की दवाई दे तो प्रॉब्लम, ना दे तो प्रॉब्लम, ऐसी वाली सिचुएशन अगर है पेशेंट की तो भी टीबी से मोर्टेलिटी की संभावना हमेशा बनी रहती है। तो ये पाँच या छः प्रकार हैं जो मैंने आपको बताए हैं। इसके अलावा ज़्यादातर टीबी है पेशेंट की वो ठीक हो जाती है, घबराने की बात नहीं है। 80 टू 90 90% पेशेंट की टीबी बिल्कुल ठीक हो जाती है दवाइयों से, ठीक है। तो इसमें घबराने की बात बिल्कुल नहीं है, केवल ये ध्यान रखना है कि कोर्स पूरा करना है, दवाई रोज़ लेनी है और अपने डॉक्टर को टाइम टू टाइम पे दिखाना ही दिखाना है। इसमें हर मंथली विजिट अगर आप ठीक भी चल रहे हैं तो भी होती है, क्योंकि डॉक्टर पहले ही जज कर लेता है, अगर कुछ अनवांटेड सिम्टम्स आ रहे हैं तो पहले ही वो जज कर लेते हैं, उनको पहले ही पहचान करके अकॉर्डिंगली एड्रेस कर लेते हैं। तो मंथली विजिट बहुत ज़रूरी है अगर आप ठीक भी हो रहे हैं तो। तो इसमें घबराने की बात नहीं है, दवाई रोज़ लेनी है, दवाई स्किप नहीं करनी है, पूरी नशा नहीं करना है, क्योंकि जो पेशेंट नशा करते हैं, क्रॉनिक अल्कोहलिक होते हैं, स्मोकर होते हैं, जिनका लिवर फेल होता है, पेट में पानी तक भर जाता है, उनको टीबी होती है तो हमेशा प्रॉब्लम होती है। बॉडी का स्टेमिना उन पेशेंट में वैसे ही नहीं होता, इम्यूनिटी वीक होती है, मेंटली वीक होते हैं ऐसे पेशेंट, तो बहुत प्रॉब्लम हो जाती है कई बार अगर टीबी हो जाए तो। तो अगर ये सब चीज़ें नहीं हैं तो पेशेंट ठीक पेशेंट माने जाते हैं, तो उनमें क्या होता है कि जनरली टीबी ठीक हो जाती है अगर वो रोज़ टीबी की दवाई लेते हैं, डॉक्टर की बात मानते हैं, डॉक्टर को दिखाते हैं, तो इससे घबराने की बिल्कुल बात नहीं है, केवल ध्यान रखने की बात है बस।
ठीक है, आई होप फ्रेंड्स आज का ये वीडियो मैंने काफ़ी अच्छे से आपको चीज़ें समझाई हैं, आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी, आप इनका ध्यान रखेंगे, इनका पालन करेंगे और समय से टीबी की दवाई पेशेंट को खिलाएंगे। थैंक यू, धन्यवाद। आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट को शेयर करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आपका एक प्रयास सोसाइटी की बहुत हेल्प कर सकता है और ना जाने कितनी जानें बचा सकता है। तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, मेरा ये चेस्ट एंड टीबी सेंटर है, यहाँ पे मैं Adarsh nagar में B-42 Rajan babu road, Adarsh nagar, सुबह 9 बजे से शाम 8 बजे तक अवेलेबल हूँ। नहीं तो मेरा कोई ना कोई जूनियर यहाँ पे हमेशा रहता है लोगों की हेल्प करने के लिए। तो यहाँ आप आ सकते हैं डायरेक्टली, या नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप करके online appointment ले सकते हैं, या नीचे एक लिंक दिया है www.savelungcenter.com, इस पे जा करके आप ऑनलाइन दिखाने के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। एक फ़ीस की पेमेंट करके 3 से 12 घंटे के वेटिंग पे मेरा कॉल आपको अपने आप आ जाएगा और मैं आपकी हेल्प करूँगा। थैंक यू, धन्यवाद।